हालो और वेल्कम फ्रेंट्स हमारे एक दोस्त हैं अजीज दोस्त डॉक्टर राजय सिंग तो ये पीएसडी लगवग फाइनल कर चुके हैं और इन्हों ने कहा है कि एक सेलरी सीट हमें बनाना बता दीजिए तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे ये विडियो डाल रहा हूं कि से सेलरी सीट कैसे बनाएंगे आप ये देख सकते है कुछ इस तरह का उन्हें बनाना है जिसमें इंपलाई इडंपलाई ञेम फिर बेसिक सैलरी फिर फिर वर्क इंगे फिर वर्किंग तेमार्व फिर आगर ऑबर टाइंग करते हैं तो और फिर यहां पर तैम का अमाउंट वो चीज यहां पे आएगी तो ऐसा कुछ हमें करना है तो चलिया यह देखते हैं इसको कैसे करेंगे तो सबसे पहले एक अलगशे sheet ले लेता हूँ मैं और यहां पर वो सारी चीज़े हम करेंगे तो चलिए यह देखते हैं कि इसको हम कैसे करेंगे तो सबसे पहले क्या करना है हमें सबसे पहले हमें यहाँ पर देना है employee ID ठीक है तो employee ID यहाँ पर लिख देता हूँ employee ID ठीक है और employee ID के बाद फिर आएगा employee name तो यहाँ पर कर देता हूँ employee name employee ID और फिर employee name और फिर यहां पर basic salary की बात कर लेते हैं तो यहां पर लिखा मैंने basic salary ओके तो यहां पर कर दिया मैंने basic salary और फिर working day ठीक है तो यहां पर कर देता हूं working day working days ठीक है और फिर working day जो है उसका amount यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर लिखता हूँ working days amount ओके यह कर लिया हमने फिर मैं क्या करता हूँ overtime की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आता हूँ यहाँ पर लिखता हूँ overtime day ऐसके बाद फिर healthcare time day तो होगया अब overtime amount भी कर देंगे तो यहां लिखता हूँ overtime और फिर amount तो यह कर दिया हमने overtime amount और इसके बाद फिर house rent के बाद कर लेंगे फिर medical expense तो यहां पर house advance ओके और फिर यहां पर net salary तो यहां पर net salary calculate होगी तो यह हमने title सारे बना ली है अब हमें क्या करना है इसको resize करना है तो resize करने का बड़ा ही आसान सा तरीका मैं बताता हूँ आपको पूरे data को आप कर लिजे select और मेरे साथ दबाई यह पहले press कीजिए alt ठीक है फिर press कीजिए h फिर o फिर i तो यह अपने आप resize हो जाता है ठीक है अब इसको थोड़ा सा मैं इस तरीके से दिखाता हूँ आपको तो यह इस तरीके से आ जाएगा ठीक है और इस पूरे data को select करके और इसको मैं कर देता हूँ bold ठीक है bold कर दिया हमने यह इस तरीके से bold हो जाएगा इस पर click कर दिया मैं तो Excel को हमने बता दिया कि ER012 इसी करम में ये रहेगा तो Excel बहुत ही समझदार है ये अपने आप देता चला जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से आ चुका है अब यहाँ पर Employee का नाम तो कुछ भी दे देते हैं इसे मैं कर देता हूँ 12,000 यहाँ पर कर देता हूँ 13,000 यहाँ 12,500 फिर इसी तरह से और भी अब यहाँ पर Working Day की बात करते हैं अब माल लिजे कि आपका Work कुछ ऐसा है जो पूरे 30 दिनों का हो ठीक है कहीं कहीं आप चाहे तो अलग से Sunday को include नहीं करेंगे जैसे Sunday को चुटी रहती है तो Working Days की बात करता हूँ तो माल लिजे किसी ने 29 डेज वर किया out of 30, किसी ने वर किया 23 डेज और फिर यहाँ पर आप Amount की बात करेंगे ठीक है तो अभी इसको मैं कैसे Amount कैलकुलेट करेंगे और वो बता देता हूँ देखिए जो Basic Salary है उसको Working Days से आप कर दीजे Multiply ठीक है और 30 से Divide कर दीजे ठीक है क्योंकि मैं मान के चल रहा हूँ कि एक महिने में 30 दिन होते हैं तो Basic Salary तो सबसे पहले इस Equal To से Formula स्टार्ट होगा Excel में और फिर यहाँ पर हम Basic Salary को Select कर लेते हैं तो सारी चीजे अपने आप होती चले जाएंगे अगर आप Drag कर देंगे तो यहाँ पर लगा लिया Into और अब Into लगाने के बाद हम Working Day को Select कर लेते हैं तो पहला वाला Working Day Select किया और इसे Divide कर देते हैं 30 से क्योंकि हम मान के चल रहा है कोई बहुत महत्तुतो है नहीं तो इसे मैं हटा देता हूँ यहां से यहां पर जाएंगे तो यह Decrease Decimal Point इसको मैं Decrease ही कर लेता हूँ और यह भी है तो इसको भी यहां से Decrease कर लेते हैं No Problem तो यह हो गया इस तरीके से अब यहां पर Overtime Day दिया हुआ है यहां पर एक ऐसे करके मैं दे देता हूँ यहां पर Zero ओके तो यह हो गया अब यहां पर दिया हुआ है Overtime Amount ठीक है और Rent यह दोनों एक ही में आ गया है यहां पर मैं क्या करता हूँ यह House Rent को यहां से हटा देता हूँ और फिर यहां पर एक कॉलम इंसर्ट कर लेता हूँ तो यह House Rent यह Medical Expense और Overtime Amount के बीच में हमें एक कॉलम चाहिए तो यहां पर Medical वाले पर रखिए यानि Column Number X पर रखिए और यहां इंसर्ट कर दीजिए तो इन दोनों के बीच में एक कॉलम आ जाएगा और इसको थोड़ा सा Resize भी कर लेता हूँ ठीक है और Overtime Amount की बात करेंगे ठीक है तो Overtime Amount कैसे Calculate होगा तो Overtime Amount कैसे Calculate होगा वो बता देता हूँ इस इक्वल्टू का निशान लगा लिजे और अब क्या करना है अब C2 लेना यानि कि यह जो Basic Salary है न यह देखिए इसका जो Salteris है वो C2 है तो यह C2 को हमने Select कर लिया इंटू का निशान लगाना है बीच में Overtime Days यहाँ पर जो लिखा है मैंने इसको 30 से Divide कर दिया है और Multiply कर दिया Overtime Days से और Enter Pest करेंगे तो यहाँ Overtime का Amount आपका निकल कि आ जाएगा आप Double Click करेंगे तो यह सब आ जाएगा और इसको मैं क्या करता हूँ यहाँ से Decrease कर लेता हूँ Decimal Points को ठीक है और यह कर लिया हमने इसी तरह से इसको भी करेंगे तो यहाँ से Decrease कर सकते हैं आप Increase Decrease जो भी करना है आप कर सकते हैं Increase करेंगे तो फिर यह Increase होता चला जागा That's why Decrease ही कर लिजे सरसट पैसे का कोई बहुत महरतू नहीं है अब यहाँ पर आ गए हम ठीक है अब यहाँ पर यह जो हमने Insert कराया है एक Extra Column यह किस लेकर आया है याद आपको याद होगा कि House Rent जो है हमने Same Column में लिख दिया था इसी को वज़ा से हमने इसको Insert कराया है तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ House Rent ठीक है तो House के Rent की बात करेंगे यहाँ पर तो लिख दिया House Rent और House Rent जो है यहाँ पर किस हिसाब से करना है वो देख लिए किनको किनको House Rent मिलेगा ठीक है अगर कहीं जाते हैं यह जो भी Employee है तो किनको किनको कौन से वो व्यक्ती है क्या वो Category है जिनको House Rent भी मिलेगा ठीक है तो उसके लिए यह हमने बनाया है अब इसको कैसे Calculate करना है वो बता देता हूँ यहाँ पर If का Formula लगा लेता हूँ मैं If जिसके बारे में मैं पहले भी बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ ठीक है तो If लगाया हमने और हम क्या कहेंगे यह जो Basic Salary है इसको ले लेंगे ठीक है Basic Salary is greater than ओके और equal to अगर Basic Salary 13,000 से ज़्यादा है ठीक है यह 14,000 से ज़्यादा है कुछ ऐसे हम Condition रखेंगे ठीक है तो इस तरह की Condition देतेंगे जैसे मालीजी मैं यहाँ कर देता हूँ 18,000 ठीक है यह 13,000 से ज़्यादा है ठीक है यह 14,000 से ज़्यादा है कुछ ऐसे हम Condition रखेंगे ठीक है तो इस तरह की condition देतेंगे जैसे माली जी मैं यहां कर देता हूँ 18,000 ठीक है या 17,000 कर देते हैं तो यह condition में कौमा दे देंगे और यहां पर 1200 रुपे अगर आप कहीं जाते हैं तो आपको मिलेगा ठहरने के लिए ठीक है इतने रुपे आपको कमपणी देगी ठहरने के लिए किसी होटल में या किसी ऐसे जगह जाते हैं तो यहां ठहरने के लिए ठीक है यह अपने कर दिया और अधरवाइस में यहां पर मैं कर देता हूँ ठीक है और ने लोगो को कोई चीज नहीं मिलेगा अगर आप और भी देना चाते तो इसमें कन्डिशन के इसाब से दे सकते हैं जैसे माल लिए अगर आप चाते हैं तो यह एक दे दिया हमने ठीक है दूसरी कन्डिशन क्या होगी यहां पर फिट से लगाता हूँ और फिर इसी को ले लेता हूँ basic salary को ही, तो यह basic salary ले ली, ठीक है, is greater than or equal to, फिर से मैंने किया, और यहाँ पर क्या दे देता हूँ, कि अगर basic salary बड़ी हो या बराबर हो, ठीक है, 15,000 के, तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ, और यहाँ पर दे देता हूँ, 800 रुपे, तो ठेहरने के लिए आपको 800 रुपे का आपको company देती है, ठीक है, और otherwise मैं जीरो कर देता हूँ, और भी 1000 के उपर कोई भी इनको house rent नहीं मिलेगा, और enterprise यहाँ पर double click कर दूँगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं, इनको 800 मिलेगा, इनको 1200 मिलेगा, तो इस तरीके से हमने calculate कर लिया, अब फिर नीचे आते हैं, अब यहाँ पर medical expense की बात करेंगे, कि medical expense हम कैसे calculate कर सकते हैं, तो यह बहुत easy है, मैं आपको बता रहा हूँ, आप ध्यान से देख लेजी, ठीक है, medical expense किन को मिलेगा, देखिए यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, आप कोई और इसमें criteria देना चाहें, तो कोई और भी criteria दे सकते हैं, आपका इस formula के उपर अच्छा command होना चाहिए, आप आसानिक सत ल ज्यादा है, तो medical के लिए जो मिलेगा, 2000 रुपए, ठीक है, और फिर comma देंगे, और फिर if लगा लेते हैं, अगर फिर वही चीज की basic salary को ले लीजे, is greater than or equal to, ठीक है, इस बार करता हूँ, मैं 14,000, तो थोड़ा सा इसमें घटा देंगे हम, यह हो जाएगा आपका, 1300 रुपए, 1300 का खर्चा जो है company बहन करेगी, otherwise मैं zero कर देता हूँ, और भी criteria आप दे सकते हैं, और भी conditions इसमें हो सकती हैं, मैं यहाँ पर directly zero कर देता हूँ, क्योंकि last में if में दो conditions होती हैं, ठीक है, तो यह condition हम लगा चुके हैं अलड़ी, और यहाँ पर zero करके, इसको close करके और interface कर देंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर zero आ गया है medical expense, ठीक है, और यहाँ पर इस तरीके से आया हुगा है, तो यह आप देख सकते हैं, कि ऐसे हम कर सकते हैं, बहुत ही आसानी साथ, अब यहाँ पर ESI और PF में देख सकते हैं, दोनों एक ही column में आ गया, तो यह मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसे cut कर लेता हूँ, और फिर यहाँ पर right click करके और यहाँ से insert करा लेता हूँ, यह और column, और यह जो PF है, इसको यहाँ पर रख लेता हूँ, यह हो गया, अब ESI 1% है, 1% कैसे calculate करेंगे, तो यहाँ पर is equal to का निशान लगाएंगे, त working day amount जो है, उसे हम ले लेंगे, तो यह हमने select किया, is equal to लगाने के बाद select करेंगे, तो is equal to लगाया, और फिर working day amount को select किया, और into, मालिक यह ESI 1% लगा रहा हूँ, आपको जो जैसी, जैसा आपको देना हूँ, ऐसा दे सकते हैं, तो यह ESI आ गया, ठीक है, और यहाँ पर double click क होई, यह चीज़े decrease कर लेंगे, यह point वाली values का कोई बहुत ज़्यादा ओचित्ते नहीं है, यह हमने कर लिया इस तरीके से, और फिर अब PF की बात करेंगे, तो PF 11% है, तो PF कैसे calculate करेंगे, वो बता देता हूँ, जो आपका PF है, वो भी working day पर ही calculate होगा, तो working days amount जो है, इसक इसको साही कर लूँ, इसको decrease कर लेता हूँ, तो एक चीज़ हमारी और छूट रही है, gross salary जो है, उसके लिए हमने कोई column अभी बनाया नहीं है, तो medical expense के बाद हमें gross salary भी देनी है, तो यह medical expense है और gross salary हमको इसी के ठीक बात देनी है, तो ESI 1% जो मैंने लिखा है, इसी के ठीक Google में right click करके और insert कर लेता हूँ, बीच पर column और यहाँ पर दे देता हूँ, gross salary, gross salary, okay, तो यह हमने दे दिया gross salary और यहीं पर अब हमें gross salary calculate करना होगा, तो चलिए यह calculate करते है gross salary, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले is equal to लगा लेना है, क्योंकि formula यहीं पर हम लगान हमने, इसके बाद हमें overtime amount पर click करना है, तो यह दिखिए overtime amount भी हमने calculate करके निकाला हुआ है, यह लिख लिया, हमने plus किया, और अब overtime amount के बाद house rent जो है, उसको select कर लेता हूँ, ठीक है, zero हो चाया जो भी हो, आप उसको select कर लीजे, इसके बाद medical expense की बात करेंगे, तो medical expense भी हम दा लेता हूँ, यहां से, small point भी हटा लिया, हमने PF तक हम calculate कर चुके है, अब हमें advance, अगर कोई advance लिया हुआ है, तो वो चीज यहां पर देनी है, ठीक है, जैसे मालीचे किसी ने 1000 advance लिया, ठीक है, किसी ने 2000 advance लिया, किसी ने 500 advance लिया, okay, किसी ने एक भी रुपए advance नहीं ल at last net salary calculate करनी है, ठीक है, almost सारी चीज़े final हो चुकी है, net salary कैसे calculate होगी, वो बता देता हूँ, is equal to का निशान लगाएंगे, और अब, तो gross salary को select कर लिया, इसमें से minus करना है, ESI को minus करना है, तो यहाँ पर ESI को minus कर देते हैं पहले, तो यह ESI हो गया, फिर minus कर यह, क्या minus करना है, फिर, PF को minus करना है, तो PF को minus कर देते हैं, यह PF minus कर दिया, और advance अगर लिया है, तो उसको भी minus कर दीजिए, यहाँ पर, और interface कर दीजिए, तो यह देख सकते हैं, कि यह net salary calculate होकर आ चुकी है, और decimal points decrease करना है, तो यहाँ से हम कर लेते हैं decrease, यह एक ही बार में decrease हो जाएगा, इस तरीके से, परशान नहीं होगी, और अब इसको selection में लेकर के पूरा data, और इसको थोड़ा, बोल्ट कर देते हैं, यह border लगा लेते हैं पहले, यह border लगा लिया हमने इस तरीके से, और इसको थोड़ा चोटा करता हूँ, आपको पूरा पूरा एक ही बार में दिखाई पड़ जाएगा, यह देखिए कुछ इस तरह से यह बना हुआ है, और यह इस तरीके से हो जाएगा, ठेक है, और यहाँ प